हेलो फ्रेंट्स, असलाम वालेकुम, वेलकम बेक टू माई चैनल तो आज मेरे ब्लॉग में जो है कुछ नया होने वाला है आज में आप लोग के लिए कुछ नया लेकर आई हूँ क्योंकि आज नया ये है कि जब से हमारी साधी हुई है तो जब से में इनको जो है कुछ भी काम करते हुए नहीं देखा है ना ही ऐसी जुरूत पड़ी है तो आज जो है फरस्ट टाइम ये किचिन में जाकर कुटिंग करेंगे मेरे सामने पहले तो इनने की है लेकिन साधी हुई है जब से इनोंने कभी भी कुकिंग नहीं की है किचिन में तो आज ऐसा टाइम पड़ा है तो इनको किचिन में जाके कुकिंग करना पड़ी है तो क्योंकि मम्मी जी जो है सुबा से काम कर रही थी उन्होंने खाना बगरा बनाया तो आज उनको मार्केट में कुछ काम था तो इसलिए उनको मार्केट जाना पड़ा क्योंकि जब से डिलेवरी हुई है तो मार्केट नहीं गई है तो अभी काफी टाइम हो गया है तो उनक में तो बना नी सकती हूं क्योंकि सवाब में तक मैं किचन में खाना नहीं बना सकती हूं तो इसलिए जो है इनका मन कर रहा है तो यह बोलने लगे चलो आज में ही बनाता हूँ तो आज मैं मनलब फर्स टायम देखूंगी की ये ओमलेट कैसे बनाते है और आमलेट को क्हाने में मैं okay करना ये कि आदा तो ओर अबी की चलते हैं तो मैं लेकर चलती हूं के किचिन में तयारी कर रहे हैं कि कि असलालेकूम काफी टाइम बात कुकिंग करने जा रहा हूं देखो इंसालला चीतरा बंजा आमलेट आमलेट बना रहा हूं मैं आज आमलेट बिनाने के बाद मिलते हैं कि बिस्मिल्लाइब रह्मान ने रहीं कि सबसे पहले कि पांडी फोर एगे कि झालेट जालेट रहा हूं आमलेट उना रहा हूं तु़ में वोर इंसे पांड़ कि य्टलों भालेट उना रहा हूं तरह नहा है याज प्यूंट बाज खूए कोशो जएको गया है वाज़ ते मिर्च बगर्णा धनिया और प्याज शारी चीज़ खाट लेता हम जब तक अच्छ आप अच्छ आप प्याज शारी चीज़ खाट चुपी अच्छ आप अच्छ प्याज ने जला दीए अच्छ आप इसको प्याज को रखकर बड़र डालीगा इस पर इसको मेंट होने देंगे हैं अज जो मेंट हो चुगा है अज थोगा इसको फैट के देख कर दो झाल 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 प्रकल्ठार आप इनम आप तो रा मिलेट जो है बनाकर लेकर आए हैं तो अम मैं देख लेकिन कैसा आए मंसल्ला भेसे तेस्ट तो बहुत ही जाओडने में बहुत अच्छी लग तो अभी मैं इसको चेक कर लेती हूं और मैं आपको बताती mindful जो हाँ है कि वनी है तो यह पकी तो बिल्खुल ऩो अच्छी तरीके से हैं चुआ निए तो एकशन में अच्छी है मैं आशिए बहुती यह दो दो भी मुझे आट गायए नहीं दो आपके दो मुझे पसंद आई वैसे तो मैं अंडा नहीं खाती हूं लेकिन में ने हमने में देट की थोड़ी सी लेकर तो भुषि देटी लगी है और गोसित करूंगीए कि आग अग यह से सही बन भाओ न जब भी बोलेंगी कभी, हम भी खिलाना ही मना कर. जब बोलेंगी कर दो दो परोटी भी बना लेता था, और हम लेटी भी और कभी कभी तो अलिया मार्किट से आ चुकी है अपनी दादी साथ कही ती, तो यह है तो यह मार्किट से आ गई है, और बहुत सारी सौपिंग करके आई है, और इनाया भी जाग चुकी है, तो यह देखो जाग चुकी है, और मैं इसको सीधा ले डालती हूँ, तक यह लगा कर, लेकिन यह फिर भी करवट ले लेती है, इसको हॉस्पिटल से करवट लेने के आद हुए है, तो यह मुश्किल से सीधा लेटती है, और यह देखो जाग चुकी है, तो अभी जो ममी जी सौपिंग करके लाई है, तो ममी जी यह सौपिंग करके आई है, तो यह लाई है, नमकीन लेकर आई है, तो यह पांस तरीके नमकीन लेकर आई है, और यह पार्ली जी ब बेटू की चो खोवा और ये है मसूर की डाल एरियल और ये बड़ा वाला तोस्ट का पेकेट गुड़ और इसमें है अचार आम लेका अचार लेकर आई हैं अमीजी और ये लेकर आई है कंगन का सेथ ये बहुत ही अच्छा लग रहा है रेट करका और ये लाइटर लेकर आई हैं वीड़ो अपने आईस क्रिम खाली और आपसे एक सवाल है आप इनाया को अपने खिलोने सेर करोगी हां हां सही से बताओ बोलो अपने साथ खिलाओगी हां अच्छा दोस्टी कर लोगी इनायसे हां अच्छा आपको इनाया केसी लगती है आच बेबी एए? आप बोद में लेते हैं रोटे हैं रोती हैं कहीं है तो आप उसको उपर ले जाना रूम में हाँ और खिलोनों से खिलाना ठीके है हाँ ओके और आप उसको आइसक्रीम भी खिलाओगी हाँ अच्छा ठीके आप सब चीज सेयर करोगे नाया के साथ हां सेयर दूंगी सुचकर करोई लाइट करेंगे बाई-बाई बाई-बाई तो I wish you happy birthday आलिया कल सिद्रा सारिम जी के बच्चे का बर्थड़े है लेकिन मुझे पता नहीं है बेबी लड़की है या लड़का और नहीं उन्हें नाम बताया है लेकिन मैं उन्हें बिस कर देती हूँ happy birthday जिसे कि एक viewers पूछ रहेते कि सिजरिन के बाद घी कब से खा सकते है जो रहेते हैं तो मलब घी खा सकते हैं जो कुछ पी अगर लेती हुआ तो उसमें थोड़ा सा घी डाल कर कर खा सकते हैं और जो is मलब सूरू से नहीं खाना है और जब डॉक्टर ने मुझे बूला था पांचवे दिन उन्होंने मखने तरने के लिए बॉला ता तो इसमें तो आप उसमें थोड़ा सा गी की चीज बन रहे हैं तो यह थे आज की विवर्स के कुछ कमेंट के जवाब तो अब जो है मैं इस ब्लोग को यहीं पूरा करती हूँ क्योंकि आप लोग को अब आज आ रही होगी बेटू जो है रोने लगी है क्योंकि वो किसी बात पर रूट गई है तो अब मैं जा कर पूछती हूँ اور क्यों हो रही है वोg और मैं इस बिलोग को यहीं पूरा करती हूँ अगर आप लोग को आज का बिलोग पसंद आया हो तो फिलिस लाइक करें और आप लोग नए हैं तो subscribe जरूर करें और bell का ओडन के लिए जरूर करें जिससे आपको नई वीडियो की notification मिल सके तो मिलते हैं न बड़ा, peace!